जै जै संदेव मकरास को दोस्तों स्वागत है आप लोगों का आपके ही दैनीक रासी फल में मैं हूँ आचारस के तिवारी दोस्तों हाजिर हैं आपका रासी फल लेकर 25 नमंबर सोंबार कर दिन आपके लिए कैसा जाएगा जानने का प्रयास करेंगे तो आईए रासी फल जा होगा तो यह आज का सुर्यास 5 बच के 24 मैट पर होगा आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन कन्या रास में कोचर करेंगे आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी रासी कन्या होगी बात करेंगे आज के महूरतों की तो ब्रहम हमूरत रहेगा 5 बच के 4 मिनट से सुबह 5 इसके अलाबा आज कोई भी सुमहूरत नहीं बन रहा है आज का राहुकाल का समय रहेगा सुबह 8 बच के 14 मिनट से सुबह 9 बच के 30 मेर तक राहुकाल के समय किसी भी अच्छे और सुबह कारियों के सुरूत नहीं की जाती है अब आई ये बात करेंगे आपके रासी फल के बारे में मकरास के दोस्तों आज का दिन आपके लिए काफी सांती पूर्ण और सामाने रहेगा और जितना सरयल महसूस करेंगे उतना ही अच्छा महसूस होगा अधिक या पेक्छा ना रखें और ना ही कम मिलेगा इसलिए आज का दिन अच्छा रहेगा आज आपको मित्रो में निवेश कर सकते हैं या नया बाहन खरीच सकते हैं ऐसे कई मामले हैं जिन पर आपकी राय पर विचार नहीं किया जाएगा आज आप थोड़ी दुखी हो सकते हैं काम से जुड़ी यात्रा आपके लिए फायदे मंद रहेगी और नए कारियोवारियों से जुड़ने का मोगा भी मिल सकता है मकर रास के दोस्तों आज आप जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा साथ ही आज यात्रा नोकिदी और निवेश से अनकूलता प्राप्त होगी आज आपका दिमाग उन लक्षों पर केंद्रित है जो आपने कुछ समय पहले निरधारित किये थे आज आप काफी खुस रहेंगे क्योंकि पैसा आपके पास आएगा ब्यापार में आज का दिन अच्छा लाब रहेगा आपकी आए में बृद्धी देखने को मिलेगी आमदनी बढ़ाने के लिए आपको कुछ नए सुरोत मिल सकते हैं साथ ही आज आपको खुद पर विस्वास के साथ अच्छा काम करना चाहिए और अपने सहकरी में उकसाथ और सहायकों के साथ अच्छा ब्योहार भी रखना चाहिए मकरास के दोस्तों पढ़ाई की प्रतियाद की रुची बढ़ सकती है आज के दिन अपनी उर्जा को बेकार के चीजों में बरबाद ना करें बलकि इसे सही दिसा में इस्तेमाल करें आज जीवन साथी की सोच को समझने की कोशिस करें इससे आपको ही फाइदा होगा और दोनों के बीच में बहतर सामन जस्ट बना रहेगा मामले को लेकर किसी भी प्रकार की हरबड़ी ना करें आर्थिक रूप से किसी भी निर्णा के लिए आपको आज के दिन बहुत सापधानी से काम लेना चाहिए मकरास के दोस्तों अपनी नोकरी से दूर होने से आपका दिमाग खुल जाएगा हो सकता है कि आप ऐसे बिचार लेकर आएं जो आपके केरियर को अच्छा लाब पहुँचाए लब कपल्स को रिस्तों में थोड़ी समझ की जरूरत महसूस होगी बिगड़े हुए रिस्तों को फिर से पट्री पर लाने का प्रयास करते हुए आज नहजार आएंगे आज के दिन जीवन में सुख समरीधी बने रहेगी और प्रेमियों के बीच में बहतर सामन जिससे देखने को मिलेगा मकरास के दोस्तों आज आज आप किसी धार्मिक यात्रा पर जाने की तैयारी कर सकते हैं मन में धार्मिक बिचार आएंगे और लोगों की भलाई के लिए कोई नया काम हाथ में ले सकते हैं साधी सुदा लोगों को अपने ग्रिहस्त जीवन में कुछ ऐसा करने की कोशिस करनी चाहिए जिससे आप जीवन साथी के चेहरे पर खुसी देख सकें कुछ समय के लिए आपके भी थोड़ा सा तनाव देखने को मिल सकता है लेकिन बहुत देर तक नहीं टिकेगा आज के दिन आप उन से कुछ अच्छे करने का प्रयास करें जिससे उनकी चेहरे पर खुसी देख सकें मकर रास के दोस्तों धन ब्रिद्धी के लिए किसी भी प्रकार के साथ कट का प्रयोग न करें किसी से अनबन देखने को मिल सकती है परिक्षा और साक्षात का राध में अच्छे सफलता मिलने के योग बने हुए है अगर आज मकर रास के जातक किसी भी इंटर्विव के ले जाते हैं तो उनके लिए यह योग बहुत अच्छा बना हुआ है साथ ही आज माता को संतान से सुखों की प्राप्ती होगी यदि आप किसी सिख्षा प्रत्योगता में भाग ले रहे हैं तो भाग और आपकी मेहनत दोनों आपका साथ देंगे आज आज आपकी आर्थिक स्थिती में भी मजबूती देखने को मिल सकती है आज आपके लिए दिन बेहतर कहा जा सकता है आज का दिन आराम का है लेकिन आपको अपने अधिकारियों से काम मिल सकता है चीजों को समझदारी से मापे पाटन साथ कुछ अच्छा करने का प्रयास करें यही आज आपके लिए मूलो मंतर साबित होगा तो मकारास के दोस्तों यह था आज आपका रासी फल कल फिर से एक नए रासी फल के साथ हम आपके साथ होंगे जैसाने देऊ